हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग। आज हम लोग इस वीडियो में बात करने वाले हैं abpm का ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है। ऑलरेडी बीपीएम का ज्वाइनिंग प्रोसेस आप लोग देख लिए हैं वीडियो में, तो abpm का ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है, ठीक है, abpm का ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है, ठीक है। बहुत लोग को कन्फ्यूज़न है कि abpm, जब हम abpm में सेलेक्ट हो जाते हैं तो उसका ज्वाइनिंग प्रोसेस क्या है, मतलब अप टू ज्वाइनिंग क्या-क्या प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं, ठीक है। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिए और मेरा बात समझने की कोशिश कीजिए। सबको सेम ही प्रोसेस से गुजरना होता है। जो भी gds abpm में सेलेक्ट होता है उन लोग को कुछ ऐसा प्रोसेस है, इसके थ्रू आपको गुजरना रहता है, ठीक है, जब तक आपका ज्वाइनिंग ना हो जाए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, मान लेते हैं आपका gds abpm में सिलेक्शन हुआ, मेरिट लिस्ट आ गया, ठीक है। तो अब उसके बाद क्या होगा, फर्स्ट डीबी होता है। फर्स्ट डीबी आपको जैसे बीपीएम का प्रोसेस था वैसे abpm का भी है। 15-16 दिन का टाइम दिया जाता है, ठीक है। 15-16 दिन का टाइम होगा फर्स्ट डीबी में। उसके बाद फिर से जब फर्स्ट डीबी आप करवा लेंगे, फिर से सेकंड डीबी के लिए मैसेज आता है, ठीक है। मैसेज आने के बाद फिर से 10-15 दिन का टाइम दिया जाता है सेकंड डीबी करवाने के लिए। जब आप सेकंड डीबी कराने जाते हैं तो उस, वही उसी समय आपसे अटेस्टेशन फॉर्म, आपसे एनेक्सचर, ये सब भरवाते हैं, ठीक है। एनेक्सचर एनेक्सचर उसी समय ले लेते हैं। अटेस्टेशन फॉर्म भर के, भर कर देने के लिए आपको टाइम दिया जाता है कि आपको इतना, आपको इतना दिन तक अटेस्टेशन फॉर्म भर के दे देना है, ठीक है। तो अटेस्टेशन फॉर्म आप गैजेटेड ऑफिसर से साइन करवाएंगे, उसके बाद ही आप देते हैं, पूरा डिटेल्स भरने के बाद। कुछ भी आप गलती ना करें अटेस्टेशन फॉर्म में। जब आपका सेकंड डीवी कंप्लीट हो जाता है तो कुछ 10-15 दिन और टाइम लिए लेता है, अब सारा प्रोसेसिंग होता है, 10-15 दिन में प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाता है। फिर से आपका ट्रेनिंग लेटर आता है, ठीक है। ट्रेनिंग लेटर किसी का 5 दिन में भी आ सकता है, किसी का 10 दिन में भी आ सकता है, किसी का 15 दिन में भी आ सकता है, ठीक है। तो ये चलता रहता है, डिविजनल हेड के ऊपर डिपेंड करता है वो कब ट्रेनिंग करवा रहे हैं, ठीक है। तो इस पर किसी का ये नहीं है, कोई बता नहीं सकता है कि कितना दिन में ट्रेनिंग होगा। जब डिवीज़न डिसाइड करेंगे आपका ट्रेनिंग कराने के लिए तब आपका ट्रेनिंग होगा, क्योंकि फर्स्ट डीबी और सेकंड डीबी का सिस्टम जनरेटेड मैसेज आता है, उसी के अकॉर्डिंगली काम करना पड़ता है डिविजनल हेड को भी आपको भी, ठीक है। लेकिन ट्रेनिंग और ज्वाइनिंग किसी के हाथ में नहीं है, वो डिविजनल हेड के हाथ में यानी सुपरिटेंडेंट ऑफ पोस्ट के हाथ में है या फिर इंस्पेक्टर के हाथ में है, ठीक है। तो जैसे ही आपका सेकंड डीबी होता है ट्रेनिंग के लिए आपका ट्रेनिंग लेटर आता है। तो आपका abpm का क्या होता है, A P, abpm का रिक्रूटिंग अथॉरिटी यानी इंगेजिंग अथॉरिटी इंस्पेक्टर ऑफ पोस्ट होता है, ठीक है, आईपी होते हैं। तो आईपी ही लेटर को घर घर पे भेजते हैं, मतलब बाई पोस्ट भेजते हैं, या फिर आपको मैसेज कर दिया जाता है, या फिर आपको व्हाट्सएप कर दिया जाता है कि देखिए आपका ट्रेनिंग इतना तारीख से इतना तारीख तक है, ठीक है, वेन्यू ये है। तो इस तरह से आपका ट्रेनिंग लेटर जारी करता है। बाई पोस्ट भी आ जाता है, क्योंकि बाई पोस्ट लेट से पहुंचता है तो उतना टाइम नहीं रहता है सबके पास। सब किसी किसी का घर बहुत दूर रहता है, ग्रामीण एरिया में रहता है, किसी का शहरी एरिया में रहता है, तो वो सब टाइम सही समय पे नहीं पहुंच पाता, एक समय पे नहीं पहुंचता है। इसीलिए क्या करता है, जब आप सेकंड डीबी या फर्स्ट डीबी कराने जाते हैं, उसी सेकंड डीबी में ही आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी वगैरह ले लेता है, ताकि आपसे इन फ्यूचर कंटेक्ट कर किया जा सके। जब आपका ट्रेनिंग लेटर जारी करता है सब डिविजनल ऑफिस यानी इंस्पेक्टर, तो आपको बाय पोस्ट या फिर व्हाट्सएप के थ्रू या कॉल के थ्रू कैसी हो आपको इन्फॉर्म कर देते हैं कि आपको ट्रेनिंग में आके ज्वाइन करना है, ठीक है। जिसका आपको ट्रेनिंग करना बहुत ज़रूरी रहता है। आप ट्रेनिंग अगर नहीं करेंगे तो हो सकता है आपका रिजेक्शन भी हो जाए। तो ट्रेनिंग को इग्नोर ना करें। ट्रेनिंग जैसे ही ट्रेनिंग लेटर आएगा आपको ट्रेनिंग के लिए जाना है। अगर आपको ट्रेनिंग लेटर नहीं मिल रहा है तो आपको इसके लिए कंसस रहना है, पूछना है इंस्पेक्टर को, या फिर आप डिविजनल ऑफिस में पूछना है कि मेरा सेकंड डीबी हो गया है, ट्रेनिंग लेटर कब जारी होगा। तो इस तरह से ये सब चीज़ चलता रहता है। जब आपका ट्रेनिंग हो जाएगा तो कुछ दिन के बाद, पाँच दिन, दो दिन, दस दिन भी लग जाता है, किसी किसी का पंद्रह दिन भी, बीस दिन भी लग जाता है ज्वाइनिंग लेटर आने में। किसी को बाई पोस्ट ज्वाइनिंग लेटर आता है, किसी को हैंड टू हैंड दे दिया जाता है, ठीक है। वो सिचुएशन पे डिपेंड करता है। अगर देखता है कि ऑलरेडी डिले हो गया तो डिविजनल ऑफिस में ही बुला करके सबको ज्वाइनिंग लेटर दिया जाता है। अभी देखते हैं कि रोज़गार है कि रोज़गार मेला ऑर्गेनाइज कर रहे हैं तो रोज़गार मेला में ही ज्वाइनिंग लेटर दे दिया जाता है। अब वो डिपेंड करता है सिचुएशन पे सिचुएशन, ठीक है। जैसा सिचुएशन रहेगा उसके हिसाब से ज्वाइनिंग लेटर देते हैं। रोज़गार मेला में भी मिल जाता है, उसके बाद आपको डिविजनल ऑफिस में भी बुला के दे दिया जाता है, बाई पोस्ट भी आ सकता है, ठीक है। तो ऐसा ये सब चलता रहता है। जब आपका ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा तो उसमें डेट लिखा रहता है कि आपको इतना तारीख से ज्वाइनिंग करना है, ठीक है। या फिर वहाँ पे पूछ लेना है कि अगर डेट नहीं लिखा है तो वहाँ पे पूछना है कि सर मुझे ज्वाइनिंग कब करना है, तो ज्वाइनिंग वहाँ पे बता देगा इतना तारीख को आइए ज्वाइनिंग कर लीजिए। जैसे आपको पाँच तारीख को मेला बोलेगा सात तारीख को ज्वाइनिंग करने आइए, आठ को ज्वाइनिंग करने या छः को ज्वाइनिंग करने आइए, तो वहाँ पे पूछ लेना है। अगर वहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर पे नहीं लिखा है डेट तो, तो ज्वाइनिंग लेटर कैसा रहेगा, प्रोविजनल इंगेजमेंट लेटर रहता है, प्रोविजनल, तो वो वही आपका ज्वाइनिंग लेटर, उसको लेकर ही जा कर के आपको ब्रांच ऑफिस में जाना है। ब्रांच ऑफिस में जाएंगे तो abpm पे हुआ है तो आपको वहाँ पे ऑलरेडी एक abpm होगा या फिर डाक सेवक होगा या फिर बीपीएम ही इंचार्ज में होगा, कंबाइंड ड्यूटी में होगा abpm का, तो वहाँ पे जाना है, चार्ज ले लेना, ठीक है। चार्ज लेने का मतलब है कि आपको चार्ज रिपोर्ट पे साइन कर लेना, ठीक है। Relieving of relieving officer relieved officer होता है, तो जो चार्ज लेगा उसको रिलीविंग ऑफिसर होता है, और जो चार्ज छोड़ रहा है मतलब जो उस पोस्ट को छोड़ रहा है तो उसको रिलीव्ड ऑफिसर बोलते हैं। जो भी वहाँ पे काम कर रहा होगा, चाहे बीपीएम हो, चाहे डाक सेवक हो, चाहे दूसरे ऑफिस का abpm हो तो उनसे चार्ज लेना है, ठीक है। तो उन चार्ज रिपोर्ट पे आप साइन करेंगे। पांच चार्ज रिपोर्ट बनाना पड़ता है, एक एसपी को, एक इंस्पेक्टर को, एक हेड पोस्ट मास्टर को, एक सब पोस्ट मास्टर को, एक खुद अपने पास रख लेंगे, नहीं तो बीपीएम को दे देंगे या बीपीएम के नाम से भी कर सकते हैं, ठीक है। पांच चार्ज रिपोर्ट पे साइन करेंगे। वहाँ पे चार्ज रिपोर्ट कैसे भराया जा भराया जाता है वो वहाँ पे बता दिया, वहाँ पे बीपीएम बता देंगे, ठीक है। क्योंकि आपका abpm में हुआ है तो वहाँ पे सारा कंट्रोलिंग अथॉरिटी ब्रांच ऑफिस का बीपीएम ही होता है, तो बीपीएम ही सारा चीज़ बताएंगे, ठीक है। और जैसे जैसे आपको जितना आपका जुरिस्डिक्शन एरिया है, जो भी विलेज आपके अंडर आता है डिलीवरी के लिए, वो सब चीज़ करंट जो abpm है या फिर बीपीएम उनसे समझ लेना है कि आपको कौन कौन ग्राम में, आपको कौन कौन विलेज में आपको लेटर डिलीवरी करना है, ये सब चीज़ पूछ लेना है, ठीक है। सारा चीज़ समझ लेना है कि आपका कितना जुरिस्डिक्शन एरिया है, कौन कौन एरिया है। उसके बाद अगले दिन से या फिर उसी दिन से लेटर डिलीवरी करना स्टार्ट कर देंगे। तो इतना प्रोसेस होता है, जीरो से लेकर लास्ट तक बता दिए। जब आप, आपका फर्स्ट डीबी होता है, जब आपका बता दिए, जब आपका सिलेक्शन होता है, सिलेक्शन से लेकर ज्वाइनिंग तक का प्रोसेस इसमें बता दिया। अगर कुछ भी प्रॉब्लम आता है तो मुझे कमेंट करके पूछिए, ठीक है। नहीं तो इंस्टाग्राम पे आके फॉलो कीजिए, वहाँ पे मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं प्राइवेटली। एंड टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम आता है तो मुझसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, या फिर कोई डॉक्यूमेंट्स अगर शेयर करने का होगा तो हम कर देंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।